Hello friends, welcome to Unacademy. I am Shivam Chahal. दोस्तों UPPCS मेंस और R O R O exam 2018 के लिए history के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर जो हैं उनको मैं वन लाइनर फॉर्मेट में कंप्लीट करा रहा हूँ। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं unacademy पे, हमारे इस कोर्स में एनरोल हो सकते हैं। तो बाकी जितनी वीडियोस हैं वो भी आप वॉच कर सकते हैं और आगे आने वाली सारी नोटिफिकेशन जो है आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
चलिए दोस्तों शुरू करते हैं UPPCS प्रीवियस के जो क्वेश्चन है उनके लिए। दोस्तों आप मुझे फॉलो कर सकते हैं unacademy पे, एनरोल कर सकते हैं इस कोर्स को, जिससे आगे आने वाली सारी नोटिफिकेशन होंगे आपकी मिलती रहेंगी। आप हमारे कोर्स को रेटिंग दे सकते हैं, उसका रिव्यू भी कर सकते हैं। अंग राज्य का प्राचीनतम उल्लेख कहाँ मिलता है? ठीक है, तो अंग का जो प्राचीनतम उल्लेख है वो अथर्ववेद में मिलता है। उत्तर वैदिक युग में पूर्व दिशा के राजाओं को कहा जाता था। ठीक है, तो पूर्व दिशा के राजाओं को क्या कहा जाता था? तो इसमें जो है आपको मैंने चारों बता दिया है कि किस दिशा के राजा को क्या कहा जाता था। तो देखिए, उत्तर के राजा को कहा जाता था विराट, पूर्व के राजा को कहा जाता था सम्राट, और साउथ में बोला जाता था इसको भोज, और इसको पश्चिम में बोला जाता था स्वराट। ठीक है, तो नॉर्थ में विराट, पूर्व में सम्राट, पश्चिम में स्वराट, और इसको साउथ में बोला जाता था भोज। तो ये सभी दिशाओं के राजाओं को किस नाम से पुकारा जाता था वो दिया हुआ है, तो आप इसको याद रखिए। कौन बुद्ध के जीवन काल में संघ का नायक बनना चाहता था उनके समय में ही? ठीक है, तो देवदत्त उनका नाम था, जो बुद्ध के जीवन काल में संघ का नायक बनना चाहता था। पंचवृष्णि वीरों का उल्लेख मिलता है कहाँ पर, किस अभिलेख में? तो पंचवृष्णि वीरों का उल्लेख मिलता है मोरा अभिलेख, और मोरा अभिलेख कहाँ है? उत्तर प्रदेश के मथुरा में। किस शब्द से जैन आगम साहित्य का निर्देश होता है? ठीक है, तो इसका नाम है निर्युक्ति। तो निर्युक्ति जो शब्द है उससे जैन आगम साहित्य का निर्देश प्राप्त होता है। बुद्ध ने भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की थी? ठीक है, क्वेश्चन हमने पढ़ाया हुआ भी आपका। तो वैशाली में आम्रपाली शिष्या। द्वितीय पुर्तगाली अभियान का नेता था कौन? अल्वरेज केब्राल, जो 1500 में आया, और जो पहला था वो वास्को डी गामा चौदह सौ अट्ठानवे, दो ईयर के बाद था अल्वरेज केब्राल जो था वो द्वितीय पुर्तगाली नेता था जो उस अभियान को चला के यहाँ पर आया था।
सहायक संधि का क्रम बताएं। तो ये कुछ सहायक संधियां हुई थी, तो उनमें सबसे पहले हैदराबाद सत्रह सौ अट्ठानवे, उसके बाद मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे और उसके बाद में अवध अठारह सौ एक। ठीक है, तो इनका क्रम आप याद रख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार ये क्वेश्चन बनता है। तृतीय मराठा युद्ध प्रारंभ होने से ठीक पहले मराठाओं का साथ छोड़कर कौन अंग्रेजों के साथ शामिल हो गए थे? ठीक है, तो सिंधिया जो थे वो तृतीय मराठा युद्ध से पहले ही जाके अंग्रेजों के साथ मिल गए थे। ठगी की समाप्ति कब हुई? तो कर्नल स्लीमैन के समय में ठगी की समाप्ति हुई अठारह सौ तीस में, और उस टाइम जो है गवर्नर जनरल जो था वो था विलियम बेंटिक। ठीक है, तो ठगी की समाप्ति में रोल कई बार आ जाता है, तो कर्नल स्लीमैन भी दिया होता है ऑप्शन में और विलियम बेंटिक नहीं होता, तो याद रखिए या तो कर्नल स्लीमैन ऑप्शन में दिया होगा या governor general William Bentinck option में दिया होगा। बंगाल में जमींदारी उन्नीस प्रतिशत थी जो पूरे देश में लगी। ठीक है, तो स्थायी बंदोबस्त के हिसाब से देखा जाए तो सिर्फ उन्नीस प्रतिशत ऐसा था। उसके बाद में मद्रास जो रैयतवाड़ी थी वो देश में इक्यावन इक्यावन प्रतिशत थी। देखिए ये कुछ में एरियाज हैं और परसेंटेज है कि पूरी जो देश की लैंड है उसमें कहाँ कहाँ पर किसकी कितनी हिस्सेदारी थी। तो इक्यावन प्रतिशत जो है वो रैयतवाड़ी थी और मद्रास जो है कोर थी, मद्रास से इसकी स्टार्टिंग हुई। ठीक है, इसलिए मद्रास यहाँ ऑप्शन में है। स्थायी बंदोबस्त की शुरुआत कहाँ से हुई? बंगाल से हुई, इसलिए जमींदारी वहाँ दिया हुआ है। उसके बाद में जो पश्चिमी प्रांत है वहाँ पर महालवाड़ी, ठीक है, उसको लिया गया। और उसके बाद में जो मध्य भारत है उसमें लगी थी माल गुजारी। ठीक है, तो ये कुछ प्रांत थे, वहाँ बेसिकली उन्हीं चीज़ों को रूल किया गया था या उसी के हिसाब के जो है ये लैंड के लिए वहाँ से कर संग्रह की प्रणाली उन्होंने अपनाई थी। तो जमींदारी जो है वो उन्नीस प्रतिशत भाग पे थी, इक्यावन प्रतिशत भाग पे रैयतवाड़ी थी और तीस प्रतिशत भाग पे जो है वो महालवाड़ी थी। डलहौजी का राज्य विलय क्रम जो अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ छप्पन तक चला। ठीक है, तो ये क्रम के साथ में दिया हुआ है कि किसके बाद किसको जो है वो यहाँ पर उन्होंने अपने में मिलाया और उसके बाद में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई इसी के कारण से। तो देखिए सबसे पहले था सतारा, फिर जैतपुर, संबलपुर, बघात, उदयपुर, झांसी, अवध अठारह सौ छप्पन और मिलाने का कारण क्या था? कुशासन। कई बार ये पूछा जाता है कि अवध को जो है राज्य विलय का उसका क्रम कौन सा है, ईयर कौन सा है, ये पूछा जाता है। यह पूछा जाता है कि क्या कारण था कि उसको मिलाया गया, तो अवध को मिलाने का कारण कुशासन था। किसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को भारतीय स्वतंत्रता का प्रथम संग्राम कहा था? तो वी डी सावरकर ने जो है इसको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा था वी डी सावरकर ने।
अब यहाँ पर दिया हुआ है कि किसने किस चीज़ की स्थापना की, ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट है। जोनाथन डंकन ने संस्कृत कॉलेज बनवाया सत्रह सौ इक्यानवे में, ये पहला संस्कृत कॉलेज था देश का, ठीक है, तो जोनाथन डंकन की वजह से ये बना। उसके बाद सर विलियम जोन्स की ने स्थापना की एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की, और की सत्रह सौ चौरासी में। तीसरा है वारेन हेस्टिंग्स, इन्होंने कलकत्ता में मदरसा स्थापित कराया सत्रह सौ इक्यासी में। और अंत में है William Bentinck, Calcutta medical college की स्थापना किया कराई थी इन्होंने अठारह सौ पैंतीस में। तो ये जो है आपसे कई बार ईयर पूछ लिया जाता है कि संस्कृत कॉलेज की स्थापना कब हुई, या आपसे पूछा जाता है कि भाई किसने की, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए कि William Bentinck Calcutta medical college, Warren Hasting Calcutta Madras जो मदरसा बना पहला सत्रह सौ इक्यासी में, sir William Jones Asiatic society सत्रह सौ चौरासी तो बहुत बार पूछा जाता है, और प्रथम जो है संस्कृत कॉलेज सत्रह सौ इक्यानवे जोनाथन डंकन के द्वारा। शाहजहां को कोहिनूर किसने गिफ्ट दिया था दिया था, ठीक है, तो मीर जुमला ने शाहजहां को कोहिनूर दिया था। अफजल खां का संबंध जो है वो कहाँ से है? बीजापुर से। शाइस्ता खां का संबंध था मुगल सेनापति था ये। मदन पंडित गोलकुंडा और मुल्ला हैदर जो था वो मराठा सरदार था। जाट नेताओं का सही क्रम, ये कुछ जाट नेता हैं और उनका जो सही क्रम है, तो गोकुल जो है वो प्रथम है, उसके बाद में राजा राम सोलह सौ पिचासी, सूरजमल जाटों का अफलातून इनको कहा जाता है। कई बार ये क्वेश्चन बन जाता है कि जाटों का अफलातून किसको कहा जाता है, तो सूरजमल को जाटों का अफलातून कहा जाता है, याद रखिए। उसके बाद में चूड़ामल, ठीक है, तो गोकुल, राजाराम, सूरजमल और चूड़ामल, ये जाटों के राजाओं का क्रम है। किस अवध शासक को मुगल सम्राट का वजीर नियुक्त किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस अवध शासक को मुगल सम्राट का वजीर नियुक्त किया गया था, तो सफदरजंग को सत्रह सौ चौरासी में। और उस टाइम शासक कौन हुआ करता था? रंगीला, मोहम्मद शाह रंगीला जो है वो शासक हुआ करता था। पानीपत का तृतीय युद्ध जो है वो किस किस के बीच में हुआ? अहमद शाह अब्दाली और वर्सेस था सदाशिव राव भाऊ के, ठीक है। तो पानीपत की जो तृतीय लड़ाई हुई है वो अहमद शाह अब्दाली और सदाशिव राव भाऊ के बीच में हुई। उस अंग्रेज का नाम बताएँ जिसने गुजरात में व्यापार के लिए अकबर से सहयोग मांगा था। तो बात है पंद्रह सौ निन्यानवे की, जॉन मिल्डेन हॉल उस व्यक्ति का नाम था जिसने गुजरात में व्यापार करने के लिए अकबर से सहयोग जो है वो मांगा था।
भारत में व्यापार केंद्र किसने कहाँ पर स्थापित किया और कौन से क्रम में किया? तो कोच्चि में पहली बार पुर्तगाल ने चौदह सौ अट्ठानवे में यहाँ से शुरुआत की व्यापारिक केंद्र की। उसके बाद डच पंद्रह सौ छियानवे, मछलीपट्टनम, देन अंग्रेज 1600 में, और उसके बाद में फ्रांस ने सोलह सूरत में, ठीक है। तो फ्रांस जो है वो सबसे बाद में आया। तो क्रम क्या है? पुर्तगाल, डच, अंग्रेज और फ्रांस। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसका क्रम पूछा गया कि क्रम क्या है। तो बाकी तो मैंने ये अपने पास ऐड कर दिया था कि पुर्तगाल का पहले कोची में था, डच का दूसरा मछलीपट्टनम में था, अंग्रेज का थर्ड था और फ्रांस का सोलह सूरत में, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.